नमस्कार, आप देख रहे हैं you news U P और मैं हूं राहुल सिंह। इस वक्त की जो बड़ी खबर है वो हम आपको बता दें, यूपी के Aligarh जिले में एक दिल दहला देने वाली घटना हुई है। यहां पर यूपी पुलिस के लिए इस घटना ने काफी मुश्किलें बढ़ा दी। दरअसल शुक्रवार को यूपी के Aligarh में एक महिला कोतवाली थाना क्षेत्र में पासपोर्ट वेरिफिकेशन के लिए गई थी। इसी दौरान वहां मौजूद जो दरोगा थे, जो इंचार्ज थे, वो अपनी पिस्टल देख रहे थे। तभी पता नहीं अचानक क्या हुआ और उनकी पिस्टल से गोली चल गई। गोली सीधे महिला के सिर में जा लगी। इससे महिला बुरी तरह से घायल हो गई। वीडियो देखकर आप भी सन्न रह जाएंगे। देखेंगे वीडियो में एक तरफ महिला खड़ी हुई है, उनके साथ एक व्यक्ति आए थे, वो भी खड़े हैं, और सामने जो इंचार्ज थे दरोगा मनोज शर्मा, इनका नाम बताया जा रहा है, वो खड़े थे। वो अपने हाथ में एक फाइल लेते हैं। बताया जा रहा है कि महिला पासपोर्ट वेरिफिकेशन के लिए आई हुई थी। इसी दौरान एक साथी पुलिसकर्मी जो है वो वहां आता है, वो दरोगा मनोज शर्मा को उनकी सर्विस रिवॉल्वर देता है। शायद उसे सर्विस के लिए आ, या साफ सफाई के लिए पिस्टल दी गई थी। इसके बाद दरोगा साहब शायद अपनी सुध-बुध खो बैठे और उन्होंने तुरंत ही वही पिस्टल को लोड कर लिया। और पिस्टल लोड करने के बाद पता नहीं क्या हुआ और पिस्टल की जो आ, कहें नाल थी वो महिला की तरफ थी और अचानक ही पिस्टल की ट्रिगर जो है वो दब गया दरोगा मनोज शर्मा से और वो सीधे उससे निकली गोली महिला के सिर में जा लगी, जिसके बाद महिला तुरंत ही नीचे गिर जाती है और चिल्लाने लगती है। इसके बाद तो कोतवाली में हंगामा मच जाता है। वहीं जो दरोगा मनोज शर्मा है वो चुपचाप वहां से निकल लेते हैं। बताया जा रहा है वो फरार है। इसके बाद गुस्साए परिजन तुरंत ही महिला को लेकर पहले अस्पताल पहुंचते हैं, जहां पे उसकी हालत नाजुक बताई जा रही है। वहीं कोतवाली में वो हंगामा काट देते हैं परिजन, जिसके बाद जो एस एस पी है वो मौके पर पहुंचते हैं, परिजनों को आश्वासन देते हैं, कड़ी और सख्त कार्रवाई का आश्वासन दिया जाता है। तुरंत ही दरोगा को निलंबित कर दिया जाता है और ये कहा जाता है कि ये अनुशासनहीनता है, लापरवाही है और दरोगा खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। जिसके बाद परिजनों का गुस्सा शांत होता है। पूरी खबर तफसील से हम आपको बताएं, उससे पहले हम आपको जो परिजन हैं उन्होंने एक गंभीर आरोप लगाए हैं वो भी हम सुना देते हैं, फिर उसके बाद हम आपको डिटेल से खबर बताते हैं। देखिए परिजन ने क्या कहा पहले।
रात को मेरे सामने फोन आया था, बहन के घर थी थाना कोतवाली।
कहाँ की घटना है? घटना थाना कोतवाली। कहाँ पर बुलाया था? अच्छा, तो वो क्यों गई थी?
पासपोर्ट की इंक्वायरी के लिए मेरे सामने शाम को कॉल आया था, आ जाइए।
हाँ हाँ
अम्मी जमालपुर में थी, बोली मैं सुबह आऊंगी।
ठीक है।
हमारी तो कोई किसी से दुश्मनी नहीं है भैया।
फिर तो पैसों की बात कहाँ से आई?
सीधा लड़का था, बहुत बहुत सीधा लड़का था।
तो क्या हुआ, क्या पता चला आपको?
इंक्वायरी के लिए पैसे मांग रहे थे, पैसे ज्यादा मांग रहे पैसे ज्यादा मांग रहे थे
पैसे ज्यादा मांग रहे थे,
पैसे
बार बार।
बहन ने कहा, बहन ने ये कह दिया।
ज्यादा मांग रहे थे इंक्वायरी में।
अम्मी ने कहा भैया देख लो बहस हुई क्या हुई मुझे नहीं पता।
और बस मुझे नहीं।
क्या नाम मारा था?
क्या नाम है तुम्हारा?
क्या नाम है? नाम क्या है?
मेरा नाम क्या है?
शुमाइला।
भाई का नाम क्या? भाई का
मेरे भाई का नाम
बहन जिनको गोली लगी, किसके लगी है गोली?
पासपोर्ट किसका था?
गोली किसके लगी
अम्मी का था।
पासपोर्ट उन्हीं का फूल फूल का ही था पासपोर्ट, उन्हीं का था पासपोर्ट।
हज के लिए जाने वाली थी, हज के लिए।
क्या नाम है उनका? फूल।
फूल नाम था उनका।
सिंगार।
बाहर जाने वाला था वो।
रात को मेरे सामने फोन आया था, बहन के घर थी, थाना कोतवाली।
कहाँ की घटना है? घटना थाना कोतवाली। कहाँ पर बुलाया था? अच्छा, तो वो क्यों गई थी?
पासपोर्ट की इंक्वायरी के लिए मेरे सामने शाम को कॉल आया था आज।
सुना आपने महिला ने क्या कहा। अब हम आपको बता देते हैं ये तफसील से घटना कहाँ की है। उसके बाद जो एसएसपी ने कहा वो भी हम आपको सुनाएंगे। ये पूरी घटना है यूपी के Aligarh जिले की। यहाँ के Aligarh कोतवाली नगर के सीसीटीएनएस कार्यालय में शुक्रवार दोपहर करीब ढाई बजे इशरत जहां, जो महिला जिसको गोली लगी उसका नाम है इशरत जहां, वो पासपोर्ट वेरिफिकेशन के लिए अपने बड़े बेटे ईशान के साथ आई थी। वीडियो में देखा जा सकता है कि वो ऑफिस में संबंधित कर्मचारी का इंतजार कर रही थी, यानी दरोगा साहब जो वेरिफिकेशन का प्रोसेस उन्हें करना था उनके पास खड़े होकर इंतजार कर रही थी कि वो अपनी चेयर पे आके बैठे, उसके बाद आगे की कार्रवाई हो। तभी ड्यूटी पर तैनात दरोगा मनोज शर्मा और इनका एक साथ आते हैं, वो अपने हाथ में फाइल लिए रहते, कुछ कागज लिए थे, वो अपने उन्हें टेबल पर रखते हैं। इसके बाद उनका एक साथी उन्हें पिस्टल देता है। दरोगा मनोज शर्मा जो है वो पता नहीं उनको क्या होता है, वो तुरंत ही अपनी पिस्टल को वहीं लोड करके देख लेते हैं। पिस्टल जैसे ही लोड होती है और वो इधर उधर पिस्टल को देख ही रहे होते हैं, तभी उनकी पिस्टल से गोली चल जाती है। गोली सीधे लगती है इशरत जहां के सिर में, जिसके बाद इशरत जहां वहीं पर गिर जाती। बस इस दौरान आप देखेंगे दरोगा साहब गोली लगने के बाद आते हैं और पिस्टल को टेबल पर रखते हैं और महिला के पास आते हैं। इसके बाद बताया जाता है कि दरोगा देखते हैं भीड़ बढ़ रही है, तुरंत ही वो वहां से निकल जाते हैं। वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरह से वो टेबल पर पिस्टल रखकर चुपचाप निकल जाते हैं। अब जिसके बाद बताते हैं जो महिला के साथ युवक आया था उसने हंगामा किया, उसके परिजन पहुंच गए और कोतवाली के ऊपर कोतवाली के पास जमकर हंगामा और नारेबाजी हुई पुलिस के खिलाफ, जिसके बाद वहां पर भारी पुलिस फोर्स पहुंच गया और जो SSP Kalanidhi Naithani है वो भी मौके पर पहुंच गए। उन्होंने परिवारजनों को समझाया बुझाया और आश्वासन दिया कि सख्त कार्रवाई हो जाएगी, कार्रवाई होगी, आप परेशान ना हो। दरोगा को तुरंत ही निलंबित कर दिया गया और एसएसपी ने कहा कि ये लापरवाही और आ, कहें पूरी तरीके से लापरवाही का मामला है, जिसके खिलाफ विधिक कार्रवाई की जाएगी और जो विभागीय कार्रवाई है वो भी की, की जाएगी। एसएसपी ने क्या कहा हम वो भी आपको सुना देते हैं, वो भी बहुत सही बात उन्होंने कही है जो है, सुनिए क्या क्या उन्होंने।
एक दरोगा है मनोज शर्मा, चौकी इंचार्ज भुजपुरा, इनकी पिस्टल से फायर हुआ है सी सी टी एन एस कार्यालय में और एक महिला जो पास खड़ी थी वो उससे घायल हुई गंभीर रूप से। अस्पताल में उनको देखा गया है, वहाँ बेस्ट इलाज उनको चिकित्सक अभी दे रहे हैं और इनके परिजनों से भी हमारी बात हुई है। बताया गया कि वो पासपोर्ट वेरिफिकेशन के काम से आई थी। वहीं कार्यालय में वो महिला के बेटे भी थे और पास में एक अन्य व्यक्ति भी था और पुलिस के भी एक कर्मी वहाँ पे मौजूद था। तो सबसे जो बात की है, गोली क्यों चली है ये कारण स्पष्ट नहीं है। इसके लिए टीम लगा दी गई है यहाँ पर वरिष्ठ अधिकारियों के उसमें लीडरशिप में। और इसमें जो ये आरोपी दरोगा है इसको तत्काल रूप प्रभाव से जो है निलंबित कर दिया गया है और उसके विरुद्ध विभागीय जांच भी संस्थित कर दी गई है और मुकदमा दर्ज करने के आदेश दे दिए गए हैं। ये एक लापरवाही और अनुशासनहीनता की श्रेणी में तो आता ही है, यह एक आपराधिक कृत्य की श्रेणी में भी आता है। इसलिए अब जो पीड़ित परिवार है उसके साथ पूरा पुलिस परिवार भी खड़ा है और हम लोग पूरी कोशिश कर रहे हैं कि डॉक्टर की टीम उनको बचा लें। वहीं जिसने गलती की है उसके विरुद्ध कठोर दंडात्मक कार्रवाई और आपराधिक मुकदमा दर्ज करते हुए विधिक कार्रवाई के भी आदेश दे दिए गए हैं।
थाने में सबूत मिटाने की कोशिश।
नहीं नहीं, इसीलिए वरिष्ठ अधिकारी यहाँ पे तुरंत आए हैं। फील्ड यूनिट की टीम यहाँ पर है, इसका फुटेज भी है, पूरा फुटेज है, उसको भी सार्वजनिक रूप से लोगों को दिखाया गया है ताकि किसी भी तरह का कोई भी लिपापोती यहाँ ना हो सके। ये वरिष्ठ अधिकारियों द्वारा यहाँ पर सुनिश्चित किया जा रहा है। हमारे एस पी ग्रामीण भी यहाँ पर लगातार अभी भी मौजूद है और।
आपने सुना क्या, क्या एस एस पी कलानिधि ने कहा? उन्होंने कहा सख्त कार्रवाई की जाएगी। <clears throat> लेकिन इसरत जहां के जो घर वाले हैं उनका आरोप है कि पासपोर्ट वेरिफिकेशन के इंचार्ज अधिकारी यानी मनोज शर्मा ने रिश्वत मांगी थी। <clears throat> परिवार का दावा है कि जब उन्होंने पैसे नहीं दिए, इस दौरान बताते हैं कि बहस हुई और जिसके बाद दरोगा ने गोली मार दी। ये परिवार के लोगों का आरोप है, ये आपने सुना भी होगा। लेकिन वीडियो को देखने पर कहीं ऐसा नहीं लग रहा कि किसी तरह की बहसबाजी चल रही। जो प्रथम संभावना पुलिस की तरफ से ही जताई जा रही है, उनका कहना है कि जो पिस्टल था वो साफ सफाई के लिए दी, दरोगा ने दी थी। वो जो पुलिसकर्मी जो है वो जब पिस्टल साफ करके लाता है तो दरोगा उसे चेक करने लगते हैं कि मतलब सब कुछ सही से काम कर रहा है कि नहीं। तो वहीं पे वो चेक करके पहले लोड करके देखते हैं। शायद उन्हें इसका अंदाजा नहीं था कि पिस्टल में गोली भी है। वो जैसे ही वो ऊपर का हैंडल खींचते हैं पिस्टल लोड हो जाती है और वो ट्रिगर चला दबा के देखते हैं क्या ट्रिगर भी सही कर, काम कर रहा है। उन्हें शायद ये अंदाजा नहीं होता है कि इसके अंदर गोली है और जैसे ही वो ट्रिगर दबता है बंदूक की नाल, जो पिस्टल की नाल थी उस वो महिला की तरफ थी, वो सीधे गोली जो उससे निकलती है वो सीधे महिला के सिर में आ धंसती। अब बताया जा रहा है महिला की हालत नाजुक है, उसे मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया है। पुलिस का कहना है कि वो हर संभव प्रयास कर रही कि महिला की जान बचाई जा सके और वो जी जान से जुटे हुए हैं। वहीं जो दरोगा फरार है उसके लिए भी गिरफ्तारी की कोशिशें जारी हैं, जल्द से जल्द ही उसे गिरफ्तार कर लिया जाएगा। जो दरोगा मनोज शर्मा है उनका बताया जा रहा है करीब उम्र पचास साल है। जो दो हज़ार सोलह बैच के ये दरोगा हैं और तीन महीने पहले ही इनका आगरा से ट्रांसफर aligarh हुआ था। अब पुलिस के लिए ये बहुत बड़ा सिरदर्द है, कार्रवाई तो होगी लेकिन ये घोर लापरवाही का मामला है। पहली बात, आ पिस्टल आपको पता है हथियार ऐसे ही खतरनाक अपने आप में होता है। दरोगा की लापरवाही ये है कि उन्होंने इस चीज को नहीं देखा कि पिस्टल के अंदर गोली है कि नहीं। उन्होंने कोतवाली के अंदर ही उसे बाकायदा लोड किया। पहले सबसे जरूरी था उन्हें चेक कर लेना था कि हाँ इसके अंदर गोलियां हैं कि नहीं है, और उन्होंने लोड किया और तो ट्रिगर दबाना और बड़ी लापरवाही। और इस तरह से जहां पे आम लोग जो आते जाते रहते हैं, इस तरह का करना, चेक करना, वो एक महिला की जान पर भारी पड़ गया। अब पुलिस कार्रवाई कर रही है, तलाश है, जल्दी कह रहे हैं, उनका कहना है कि आ, वो दरोगा को गिरफ्तार मतलब पकड़ लेंगे या उसकी तलाश पूरी कर ली जाएगी। आप देख सकते हैं कि वीडियो में हम आपको फुल स्क्रीन देखते हैं, लगता है दरोगा पूरी तरीके से इस चीज से अनजान थे कि दरोगा जो पिस्टल है उसके अंदर गोली है। आप देखोगे कि वो अपना फाइल लिए होते हैं और दूसरे कमरे की तरफ देख रहे होते हैं, हाथ में उनके डायरी सा कुछ होता है। इधर महिला और जो उनके साथ आया हुआ एक युवक होता है वो खड़ा होता है। इसके बाद दरोगा साहब को दिखता है कोई आ रहा है, वो अपनी डायरी जो हाथ में या फाइल था और मोबाइल टेबल पर रखते हैं। इसके बाद जो एक पुलिसकर्मी आता है वो उनको पिस्टल देता है। पिस्टल हाथ में लेते ही दरोगा साहब उसको फट से सबसे पहले लोड करते हैं और इसके बाद इधर से देखते हैं और वो तुरंत फायर हो जाता है। दरोगा साहब को भी समझ में नहीं आता कि हुआ क्या, लेकिन जो हुआ आता है वो ऐसा था जो अब उनके जो करियर है वो बर्बाद कर देगा। उनकी लापरवाही ने ऐसा बड़ा काम कर दिया जिसका नतीजा उन्हें भुगतना पड़ेगा। ये बहुत बड़ी लापरवाही है कोतवाली के अंदर इस तरह से लोड करना बिना ये जाने कि गन जो पिस्टल है वो खाली है या भरी है। उन्होंने लोड किया और ट्रिगर भी टेस्ट करने की कोशिश में कि सब कुछ सही काम कर रहा है, उन्होंने ट्रिगर भी दबा दिया, भले ही अनजाने में किया, लेकिन जो हुआ है वो तो अशोभनीय है और कहें क्षमा भी नहीं करने वाला है। तो निलंबित तो कर दिया गया है, अब आगे जो विधिक कार्रवाई है वो भी की जाएगी। दिख रहा है वो पिस्टल की तरफ ही देख रहे हैं, वो महिला की तरफ देख भी नहीं रहे थे कि महिला क्या सामने है। जो परिवार का आरोप है कि उन्होंने जानबूझ के गोली चलाई, तो ऐसा लगेगा जानबूझ के गोली चलाते हुए आदमी जिसे मारना चाहता है उसकी तरफ देखेगा, ना कि पिस्टल की तरफ देखेगा। आप देखेंगे दरोगा का जो सिर है वो पिस्टल की तरफ है, ना कि महिला की तरफ। वो पिस्टल को देख रहे हैं और ट्रिगर या अनजाने में दब गया या वो टेस्ट कर रहे थे ट्रिगर को दबाकर, उसी में गोली चली और ये बड़ी घटना हो चुकी है। तो आप इस मामले में एस एस पी कार्रवाई कर रहे हैं और उनका कहना है जल्द ही दरोगा को भी गिरफ्तार किया जाएगा। अभी बहरहाल वो फरार है।
बड़ी खबर थी और हम आपको बता रहे थे यूपी के Aligarh में एक घटना हुई, Aligarh कोतवाली में घटना हुई है। महिला जो बताया जा रहा है पासपोर्ट वेरिफिकेशन के लिए है और बहुत बड़ी लापरवाही दरोगा से हुई और इसकी कीमत उस महिला को, इस लापरवाही, आप जब इस तरह के आ, कहें प्रोफेशन में हैं जहां आपको इस तरह के हथियार रखने पड़ते हैं तो आपको हर पल सावधानी बरतने की जरूरत होती है कि पुलिस जो पिस्टल है वो खाली है, भरी है, कितनी गोलियां हैं, आपको सबका पता होना जरूरी होता है, क्योंकि आपकी एक छोटी सी चूक किसी की जान पर भारी पड़ सकती है। शायद जो आ, पिस्टल जिसने पकड़ाई, जिस पुलिसकर्मी ने पकड़ाई, वो भी अगर इन्फॉर्म एक बार कर देता कि हाँ इसमें गोलियां भरी हैं, लोड कर, जब लोड कर रहे थे तभी वो बोल देता तब भी हो जाता, लेकिन वो भी उसको भी अंदाजा नहीं था कि इस तरह से लोड करके वो टेस्ट करना कर देंगे और ट्रिगर भी दबा लेंगे। ये लापरवाही से एक महिला की जान पर आफत बनाई है। महिला मेडिकल कॉलेज में अस्पताल है, उसके घर वालों का रो रो कर बुरा हाल है। इस खबर के बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। देखते रहिए U news UP. नमस्कार। हेलो, हाँ भैया, गुड इवनिंग, पिकअप है।